नमस्कार, मैं Ankur Verma, lecturer, department of computer engineering, government polytechnic college Jalore से CS 302 object oriented programming through C plus plus की वीडियो लेक्चर सीरीज़ के लेक्चर जेनेरिक फंक्शंस में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आइए ज़रा देख लेते हैं कि आज इस लेक्चर में हम किन-किन टॉपिक्स के बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सी प्लस प्लस में जेनेरिक्स क्या होते हैं। उसके बाद में हम देखेंगे कि टेम्पलेट का इंट्रोडक्शन क्या होता है। फिर बात करेंगे फंक्शन टेम्पलेट्स के बारे में। फिर हम एक सी प्लस प्लस का प्रोग्राम देखेंगे जो फंक्शन टेम्पलेट के कंसेप्ट को डेमोन्स्ट्रेट करता है। उसके बाद हम देखेंगे कि C plus plus compiler templates को कैसे मैनेज करता है। और एंड में हम बात करेंगे ऐसे फंक्शंस के बारे में जिनमें एक से ज़्यादा टेम्पलेट आर्ग्यूमेंट पास करने की रिक्वायरमेंट होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले तो हम बात करते हैं सी प्लस प्लस में जेनेरिक्स क्या होते हैं। जेनेरिक प्रोग्रामिंग की मदद से एक कंप्यूटर प्रोग्रामर ऐसे एल्गोरिदम्स लिख सकता है जो ऑलमोस्ट सभी डेटा टाइप्स के साथ काम करते हैं। इससे ये होता है कि हम अलग-अलग डेटा टाइप्स जैसे स्ट्रिंग, इंटीजर, फ्लोट, कैरेक्टर, इन सब के लिए अलग-अलग सेपरेट एल्गोरिदम्स लिखने की नीड को जेनेरिक्स एलिमिनेट कर देते हैं। जेनेरिक प्रोग्रामिंग की दो मेन एडवांटेजेस होती हैं। फर्स्ट, कोड रीयूजेबिलिटी और सेकंड होती है ये फंक्शन ओवरलोडिंग की नीड को भी एलिमिनेट कर देता है। जेनेरिक प्रोग्रामिंग का हम सी प्लस प्लस में टेम्पलेट की मदद से इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं और टेम्पलेट्स सी प्लस प्लस का एक बहुत ही सिंपल लेकिन पावरफुल टूल है। टेम्पलेट्स की मदद से ये पॉसिबल हो पाता है कि एक फंक्शन या क्लास अलग-अलग डेटा टाइप्स को हैंडल कर पाए। इसमें हम डेटा टाइप को एज अ पैरामीटर पास करते हैं सो that हमें सेम कोड अलग-अलग डेटा टाइप्स के लिए लिखना ना पड़े। टेम्पलेट्स को हम दो वेज में यूज़ कर सकते हैं, पहला फंक्शन के साथ और दूसरा क्लासेस के साथ। तो आइए अब बात करते हैं फंक्शन टेम्पलेट्स के बारे में। सपोज करते हैं कि हम एक फंक्शन लिखना है जो गिवन नंबर की एब्सोल्यूट वैल्यू को कैलकुलेट करता है। जैसा कि हम जानते हैं कि एक नंबर की एब्सोल्यूट वैल्यू उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू के इक्वल होती है irrespective of its sign. For example, 3 की एब्सोल्यूट वैल्यू 3 होती है और नेगेटिव 3 या माइनस थ्री की एब्सोल्यूट वैल्यू भी 3 ही होती है। अगर हमें एब्सोल्यूट फंक्शन का कोड करना पड़े तो अलग-अलग डेटा टाइप्स के लिए हमें बार-बार एक ही कोड को रिपीट करना पड़ेगा। जैसा कि इंटीजर डेटा टाइप के लिए हमें इसका एक फंक्शन लिखना पड़ेगा।
और सिमिलरली लॉन्ग और फ्लोट टाइप के लिए भी एब्सोल्यूट फंक्शन का सेपरेट कोड लिखना पड़ेगा। यदि हम इन तीनों फंक्शंस को ध्यान से देखें तो सभी की बॉडी सेम ही है, तीनों में केवल डेटा टाइप का डिफरेंस है, यानी कि तीनों फंक्शंस का लॉजिक सेम ही है। लेकिन ये तीनों अलग अलग फंक्शंस हैं और ये तीनों फंक्शंस अलग अलग डेटा टाइप्स और फंक्शन की रिटर्न वैल्यूज़ को हैंडल कर रहे हैं। एक ही फंक्शन को बार बार रीराइट करना बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग जॉब है और इससे कोई प्रोडक्टिविटी इंप्रूव भी नहीं होती। अगर ऐसा कोई तरीका हो जिससे हम सिर्फ एक ही बार फंक्शन लिखना पड़े और वो फंक्शन डिफरेंट डेटा टाइप्स पर एग्जीक्यूट हो पाए, तो वो तरीका है फंक्शन टेम्पलेट्स का। फंक्शन टेम्पलेट हमारे लिए एग्जैक्टली यही काम करता है, जिसमें based on the type of arguments ये डिसाइड होता है कि कौन सा टाइप जो है वो टेम्पलेट का इंस्टेंशिएशन करेगा, यानी कि कौन से डेटा टाइप के लिए हमारे फंक्शन का कोड कंपाइलर जनरेट करेगा। तो आइए ज़रा एक प्रोग्राम देखते हैं जो फंक्शन टेम्पलेट के कंसेप्ट को डेमोन्स्ट्रेट करता है। इस प्रोग्राम में सबसे पहले तो हमने हेडर फाइल्स को इंक्लूड किया है, उसके बाद हमने एक टेम्पलेट स्टेटमेंट डिफाइन किया है। इस स्टेटमेंट में टी बेसिकली एक जेनेरिक टाइप है जो हमारे फंक्शन टेम्पलेट के अंदर यूज होगा। फिर हमने एक फंक्शन डिफाइन किया है जिसकी रिटर्न टाइप जो है वो टी है और ये फंक्शन एक टी टाइप का आर्ग्यूमेंट अपने कॉलर से एक्सपेक्ट करता है। तो आइए बात करते हैं मेन फंक्शन के बारे में। इस मेन फंक्शन में हमने तीन अलग अलग टाइप के वेरिएबल्स डिक्लेयर किए हैं, जिसमें पहला वेरिएबल जो है ए, वो इंटीजर टाइप का है, सेकंड वेरिएबल हमारा है बी जो कि लॉन्ग इंटीजर टाइप का है, और लास्ट वेरिएबल सी जो है वो फ्लोट टाइप का है। फिर इन तीनों वेरिएबल्स के लिए हमने हमारे जेनेरिक फंक्शन ABS को यानी कि एब्सोल्यूट को कॉल किया है और based on the type of argument which we have pass to the absolute function हमारा जेनेरिक फंक्शन उस डेटा टाइप का फॉर्म लेकर एग्जीक्यूट हो जाता है। तो आइए ज़रा अब इस प्रोग्राम के आउटपुट के बारे में देख लेते हैं। तो फर्स्ट सी आउट स्टेटमेंट में हमने पास किया है एक इंटीजर वेरिएबल ए जिसकी वैल्यू है थ्री, तो इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू का आउटपुट आएगा थ्री। फिर नेक्स्ट सी आउट स्टेटमेंट में हमने पास किया था एक लॉन्ग इंटीजर वेरिएबल को जिसकी वैल्यू थी माइनस सिक्सटी थाउजेंड, तो हमें इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू का आउटपुट मिलता है सिक्स थाउजेंड। फिर लास्ट सी आउट स्टेटमेंट में हमने पास किया था एक फ्लोट वेरिएबल को सी जिसकी वैल्यू थी नेगेटिव इलेवन पॉइंट फाइव, तो हमें इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू का आउटपुट मिलता है इलेवन पॉइंट फाइव। अब बात करते हैं कंपाइलर एक जेनेरिक फंक्शन को कैसे डील करता है।
तो जो हमारा फंक्शन टेम्पलेट है उससे कंपाइलर कोई कोड जनरेट नहीं करता, क्योंकि कंपाइलर को अभी तक ये पता ही नहीं है कि जो फंक्शन टेम्पलेट है वो कौन सी टाइप को यूज़ करने वाला है। अभी के लिए कंपाइलर फ्यूचर यूज़ के लिए सिर्फ टेम्पलेट को अपने रिकॉर्ड में रखता है और कोड जनरेशन तब तक नहीं होता जब तक कोई इस फंक्शन के लिए एक सूटेबल वेरिएबल के साथ इस फंक्शन को कॉल नहीं करता। लेकिन जब जेनेरिक फंक्शन को कॉल किया जाता है तब कंपाइलर को कॉलिंग स्टेटमेंट के आर्ग्यूमेंट से अप्रोप्रिएट डेटा टाइप के बारे में पता चल जाता है। ये पता चलने के बाद कंपाइलर एब्सोल्यूट फंक्शन का इंटीजर टाइप के फंक्शन कोड को जनरेट करता है और जहां पर t use हुआ है उस प्लेस पर इंटीजर टाइप को सब्स्टिट्यूट कर देता है। इस प्रोसेस को हम टेम्पलेट का इंस्टेंशिएशन बोल सकते हैं और इससे जो फंक्शन जनरेट होता है उसे हम टेम्पलेट फंक्शन बोलते हैं। यदि हमें एब्सोल्यूट फंक्शन को मल्टीपल टाइम्स सेम टाइप के लिए कॉल किया है तब भी कंपाइलर सिर्फ एक ही बार उस पर्टिकुलर टाइप के लिए कोड को जनरेट करता है। यानी कि अगर मैंने इंटीजर टाइप के लिए इस जेनेरिक फंक्शन को तीन या चार बार कॉल किया है तभी भी इसका जो कोड जनरेशन है वो सिर्फ एक ही बार होगा। टेम्पलेट को यूज़ करते टाइम हम एक से ज़्यादा टाइप के जेनेरिक आर्ग्यूमेंट्स को भी यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि इस फंक्शन टेम्पलेट में देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने ए टाइप और बी टाइप दो अलग-अलग तरह के आर्ग्यूमेंट्स का यूज़ किया है। ये दोनों ही जेनेरिक आर्ग्यूमेंट्स हैं या जेनेरिक पैरामीटर्स हैं। आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में जिसमें हम जेनेरिक क्लासेस के बारे में भी बात करेंगे। मुझे उम्मीद है कि कोरोना से बचाव के लिए आप सरकार द्वारा दी गई गाइडलाइंस को फॉलो कर रहे होंगे। तब तक के लिए stay home, stay safe. Thanks for watching guys. Video को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। To watch more videos like this from GPC Jalore, please subscribe to this channel and hit the bell icon so that you never miss an update of our upcoming new videos.